Good afternoon of you. हमने पिछली क्लास तक परचेज कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट, इन तीनों का रिवीजन कर लिया था और इस पर हमने कुछ एमसीक्यूज भी देखे थे। और आज की क्लास में हमें इस चैप्टर का जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, उसके ऊपर बात करनी है। और वो हम शुरू करें उससे पहले मुझे कुछ और बातें आपको एनालाइज करवानी है, तो पहले वो एनालाइज करेंगे और फिर इस चैप्टर के जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ईओक्यू है उसकी तरफ बढ़ेंगे। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। हमने पिछली क्लास तक क्वेश्चन नंबर 14 तक डिस्कस कर लिया था, आज हमें क्वेश्चन नंबर 15 से आगे बढ़ना है। तो आइए जरा पहले इस क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। कहता है finished output produced during the year 50,000 units. हमें फिनिश्ड आउटपुट की इंफॉर्मेशन दे रखी है और हम भी जानते हैं कि हमारा जो ये चैप्टर है वो हमें रॉ मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। तो हमें एनुअल रिक्वायरमेंट किसकी चाहिए होगी? रॉ मटेरियल की। और रॉ मटेरियल की एनुअल रिक्वायरमेंट हम निकाल पाए उसके लिए उसने हमें अगली लाइन में एक इंफॉर्मेशन दी है। कह रहा है रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड जो है ना हर एक यूनिट ऑफ फिनिश्ड आउटपुट के लिए वो 5 केजी है। मतलब हर एक यूनिट जो हम फिनिश्ड आउटपुट का बनाते हैं उसमें 5 केजी जो है वो रॉ मटेरियल लगता है। तो 50,000 यूनिट्स जब हम फिनिश्ड आउटपुट के बनाएंगे तो हमारा रॉ मटेरियल कितना लगेगा? 50,000 इंटू 5 मतलब 2,50,000 केजीज। उसके बाद हमें ऑर्डर साइज दे रखा है 10,000 केजीज का, कॉस्ट पर ऑर्डर हमको दे रखा है, परचेज प्राइस ऑफ 1 केजी दे रखा है और हमें कैरिंग कॉस्ट भी परसेंटेज में दे रखी है। और हमें इस क्वेश्चन में ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट दोनों कंप्यूट करनी है। तो आइए एक एक करके दोनों निकाल लेते हैं। ऑर्डरिंग कॉस्ट का हमारा फॉर्मूला क्या होता है सर? ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है number of orders multiplied by cost per order. तो हम ऐसा कर लेते हैं, पहले तो ऑर्डरिंग कॉस्ट का यहाँ पर फॉर्मूला ही लिख लेते हैं। नंबर ऑफ ऑर्डर्स को हम किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं? कॉस्ट पर ऑर्डर से। अब क्योंकि नंबर ऑफ ऑर्डर्स निकालने के लिए हमें एनुअल रिक्वायरमेंट चाहिए होगा, तो पहले हम एनुअल रिक्वायरमेंट ही कंप्यूट कर लेते हैं। और एनुअल जो रिक्वायरमेंट है वो हमें किस चीज़ की चाहिए? वो हमें रॉ मटेरियल की चाहिए। तो 50,000 को हम 5 से मल्टीप्लाई जब कर देंगे तो ये 2,50,000 केजीज आता है। और नंबर ऑफ ऑर्डर्स हम कैसे निकालते हैं? नंबर ऑफ ऑर्डर्स निकालने के लिए हम एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड करते हैं। एनुअल रिक्वायरमेंट हमारा 2.5 लाख है और ऑर्डर साइज हमें इस क्वेश्चन में जो दे रखा है, हम एक बारी में 10,000 केजी मंगवाते हैं। अगर हम एक बारी में 10,000 केजी मंगवाते हैं तो 2.5 लाख केजी ऑर्डर करने के लिए हमें पूरे साल भर में कितने ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे? सर हमें 25 ऑर्डर्स प्लेस करने पड़ेंगे। 25 ऑर्डर्स प्लेस करने पड़ेंगे। और नंबर ऑफ ऑर्डर आते ही अब आप ऑर्डरिंग कॉस्ट कंप्यूट कर सकते हैं। ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी कैसे आएगी? नंबर ऑफ ऑर्डर्स जो कि 25 है और कॉस्ट पर ऑर्डर को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। कॉस्ट पर ऑर्डर हमें दे रखा है 30 रुपीज का, तो इंटू 30 अगर हम कर देते हैं तो हमारा 750 रुपये यहाँ पर ऑर्डरिंग कॉस्ट आ रहा है। 750 का हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट आ रहा है। एक बार आप प्लीज चेक कर लीजिए।
चलिए अब बताइए कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला क्या था? सर कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला था average stock held multiplied by carrying cost per unit per annum. मैं शॉर्ट फॉर्म्स यूज कर रहा हूं टाइम सेव करने के लिए, ठीक है ना। चलिए अब बताइए एवरेज स्टॉक हेल्ड कैसे निकलता था? सर एवरेज स्टॉक हेल्ड निकालने का तरीका था, हम ऑर्डर साइज बाय टू कर रहे थे। ऑर्डर साइज हमारा यहाँ पर दस हज़ार के जी का है और अगर हम इसे टू से डिवाइड कर देंगे तो फाइव थाउजेंड के जी आ जाएगा। मैंने इसका लॉजिक आपको पिछली क्लास में दे ही दिया था, क्योंकि हम यहाँ पर ये मान के चल रहे थे कि यूनिफॉर्म कंजम्पशन मतलब हर रोज हमारा सेम कंजम्पशन होता है, और दूसरा कि हम अपना नेक्स्ट ऑर्डर साइज तभी रिसीव करते हैं जब हम अपना पुराना ऑर्डर साइज खत्म कर लें, तो क्लोजिंग स्टॉक हमेशा जीरो होगा, ओपनिंग स्टॉक हमेशा ऑर्डर साइज होगा। इसलिए opening plus closing by two करने की बजाय हम simply order size by two कर रहे हैं, क्योंकि ओपनिंग स्टॉक हमेशा ही ऑर्डर साइज होने वाला है और क्लोजिंग स्टॉक हमेशा ही जीरो होने वाला है, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक हमेशा ही जीरो होगा और ओपनिंग स्टॉक हमेशा ही ऑर्डर साइज होगा, इसलिए हम ऑर्डर साइज बाय टू करके एवरेज स्टॉक हेल्ड निकाल लेते हैं। इसके बाद हमें यहां पर चाहिए होगा carrying cost per unit per annum. Carrying cost per unit per annum क्या था ये? हर एक यूनिट को जब हम अपने पास कैरी करेंगे तो हमारा कितना खर्चा आएगा एक साल का, मतलब एक यूनिट को एक साल अपने पास रखने का कितना खर्चा आता है। अब यहां पे हमें कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज में दे रखी है, कितनी परसेंटेज दे रखी है? फिफ्टीन परसेंट। और मैंने आपको ये पिछली क्लास में बताया था कि जब भी कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज में दे रखी हो तो हमें एक यूनिट के परचेज प्राइस पर अप्लाई करना है। एक यूनिट का परचेज प्राइस बीस रुपए है, तो मैं यहां पर जब एक यूनिट का परचेज प्राइस जो कि बीस रुपए है उसका पंद्रह परसेंट निकालता हूं तो हमारा ये तीन रुपए आता है। What is this तीन रुपए? तीन रुपए का मतलब यह है कि अगर हम हर एक यूनिट को अपने पास एक साल तक कैरी करेंगे तो हमारा उस पर जो कैरी करने का खर्चा आएगा वो तीन रुपए का आएगा। तो अब हमें जब कैरिंग कॉस्ट निकालना हो तो हम ये देखेंगे ना कि हमारे पास ऑन एन एवरेज कितना स्टॉक पड़ा पड़ा रहता है। हमारे पास पांच हजार केजी पड़े रहते हैं, मतलब हम फाइव थाउजेंड केजी कैरी करते हैं और हर एक केजी को कैरी करने का तीन रुपए खर्चा बैठता है, तो हमारा पंद्रह हजार रुपए का कैरिंग कॉस्ट बैठेगा। तो हमारा जो सही आंसर क्या हो जाएगा, हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट कितनी आई है, साढ़े सात सौ रुपये आई है, और कैरिंग कॉस्ट कितनी आई है, पंद्रह हजार रुपये आई है। अब आप देख लीजिए साढ़े सात सौ और पंद्रह हजार किस ऑप्शन में है। साढ़े सात सौ और पंद्रह हजार ये रहा, A is the correct answer. इसको नोट करना, नोट कर लीजिए आप। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ बढ़ते हैं।
अगर आप क्वेश्चन नंबर 16 को देखोगे ना, क्वेश्चन नंबर 16 15 ही है बिल्कुल, ऑलमोस्ट सारी इंफॉर्मेशन मैंने सेम रखी है, बस मैंने यहाँ पर एक चीज बदली है और वो है ऑर्डर साइज। ऑर्डर साइज अभी हमने क्वेश्चन नंबर 15 में कितना देखा था, हमने देखा था तब वहां पर 10,000 केजी था, यहाँ हमने ऑर्डर साइज कितना कर दिया है, 25,000 केजी कर दिया है। और आपको ये भी बात हमेशा ध्यान रहे कि ऑर्डर साइज का दूसरा नाम रीऑर्डर क्वांटिटी होता है, कि जब भी हम रीऑर्डर करते हैं तो कितना क्वांटिटी ऑर्डर करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑर्डर साइज ना वर्ड यूज करके क्या वर्ड यूज किया है, मैंने यहाँ पर रीऑर्डर क्वांटिटी वर्ड यूज किया। तो ध्यान रखिएगा प्लीज, ऑर्डर साइज या रीऑर्डर क्वांटिटी एक ही बात है। अब आप जरा देखिए ध्यान से, वही सब कुछ है। 50,000 हमारा फिनिश्ड आउटपुट है, 5 केजी हर एक यूनिट पर लगता है, तो हमारा एनुअल रिक्वायरमेंट यहाँ पर वही सेम ही आएगा। कितना आएगा एनुअल रिक्वायरमेंट, वही 2.5 लाख केजी आएगा। नहीं तो एनुअल रिक्वायरमेंट में कोई बदलाव नहीं है, लेकिन इस बार हमारे नंबर ऑफ ऑर्डर्स जो है वो चेंज हो जाएंगे। नंबर ऑफ ऑर्डर्स क्यों चेंज होंगे, क्योंकि हमारा ऑर्डर साइज जो है वो बढ़ चुका है। नंबर ऑफ ऑर्डर निकालने का क्या तरीका, एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड कर देते हैं। एनुअल रिक्वायरमेंट हमारी वही 2.5 लाख केजी है और ऑर्डर साइज जो हमारा है वो 25,000 केजी है, तो हमारे नंबर ऑफ ऑर्डर्स आ जाएंगे 10 ऑर्डर्स। मैं फिर से बोल रहा हूँ, टाइम सेव करने के लिए मैं यहाँ पर कुछ शॉर्ट फॉर्म्स यूज कर रहा हूँ। चलिए अब हमारे नंबर ऑफ ऑर्डर आ गए। अब आपको क्या करना है, सिंपली ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालने के लिए नंबर ऑफ ऑर्डर्स को कॉस्ट पर ऑर्डर से मल्टीप्लाई कर देना है। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे ये नंबर ऑफ ऑर्डर्स हैं 10 ऑर्डर, इसको कॉस्ट पर ऑर्डर से, कॉस्ट पर ऑर्डर हमें ये रहा थर्टी रुपीज़ का दे रखा है, 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट आ जाएगी वो कितने रुपए आ जाएगी, वो हमारी 300 रुपये आ जाएगी। इसके बाद अब आप क्या करने वाले हैं, इसके बाद हम कैरिंग कॉस्ट निकाल लेंगे। कैरिंग कॉस्ट निकालने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है average stock held into carrying cost per unit per annum, और एवरेज स्टॉक हेल्ड जो है ये भी डिपेंडेंट होता है ऑर्डर साइज पर। भाई ऑर्डर साइज बदलेगा तो एवरेज स्टॉक हेल्ड बदलेगा, तो हमारा यहाँ पर एवरेज स्टॉक हेल्ड अब क्या हो जाने वाला है, हमारा यहाँ पर एवरेज स्टॉक हेल्ड जो है वो बदल जाएगा order size by two. Order size हमारा 25,000 केजी है बाई टू, साढ़े बारह हजार के जी हो जाएगा। और जो हमारा carrying cost per unit per annum है, carrying cost per unit per annum है, वो तो सेम ही रहेगा ना। सेम कितना सर, एक यूनिट का परचेज प्राइस 20 रुपए है, 20 रुपए पर 15% अगर हम निकालेंगे वही 3 रुपए आना जो अभी निकाला था, बिकॉज बाकी सारा डेटा तो सेम ही है ना, कुछ बदला थोड़ी है बाकी डेटा में, बस हमने ऑर्डर साइज तो बदला है। तो हमारा अब जो ये कैरिंग कॉस्ट है वो एवरेज, एवरेज स्टॉक हेल्ड साढ़े बारह हज़ार मल्टीप्लाइड बाय 3 कितना हो गया बताओ भाई सर, ये हो जाएगा thirty seven thousand five hundred, thirty seven thousand five hundred.
तो हमारी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो तो आ गई तीन सौ रुपये और जो हमारी कैरिंग कॉस्ट है वो आ गई thirty seven thousand five hundred. तीन सौ और thirty seven thousand five hundred कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आपको? सर ये रहा, C is the correct answer. Question number 17 भी आप देखोगे तो 15 16 जैसा ही है। मैंने फिर से जो बदला है, क्या बदला है? ऑर्डर साइज बदला है। इस बार मैंने ऑर्डर साइज सिर्फ 1000 केजी किया है। मैंने 10,000 से पहले 25,000 किया, मतलब 10,000 से ज्यादा ऑर्डर साइज रखा। इस बार मैंने 10,000 से कम ऑर्डर साइज रखा, मतलब 1000 केजी किया। और ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि मुझे कुछ बातें यहां पर आपको कॉन्क्लूड करवानी है और उसी की मदद से फिर हम अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ मूव कर जाएंगे। ठीक है, चलिए अब देखोगे बाकी सारा डेटा फिर से वही सेम है। हमें इस बार ऑर्डर साइज जो है वो कितना है, कितना दे रखा है? 1000 केजी दे रखा है। तो आइए जरा एक एक करके सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारी एनुअल रिक्वायरमेंट तो वही सेम रहने वाली है, पचास हजार इंटू पांच, ढाई लाख केजी। नंबर ऑफ ऑर्डर्स हमारे जो हैं वो कैसे निकलेंगे? एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड करके। तो ढाई लाख केजी की हमारी एनुअल रिक्वायरमेंट है, एक बारी में हम हजार केजी मंगवाते हैं। तो अगर एक बारी में हजार केजी मंगवाओगे तो इस बार तो आपको बड़े सारे ऑर्डर करने पड़ जाएंगे। कितने ऑर्डर करने पड़ जाएंगे? 250 ऑर्डर्स करने पड़ जाएंगे। तो हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट कैसे आएगी? नंबर ऑफ ऑर्डर जो कि 250 ऑर्डर्स हैं, इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे एक ऑर्डर की कॉस्ट से, मतलब कॉस्ट पर ऑर्डर जो कि तीस रुपए है। तो हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट पिचहत्तर सौ रुपये आ जाएगी इस बार, सेवेंटी फाइव हंड्रेड आ जाएगी। अब ऐसे ही अगर हम कैरिंग कॉस्ट निकालें तो कैरिंग कॉस्ट के लिए हमें पहले एवरेज स्टॉक हेल्ड चाहिए होता है। एवरेज स्टॉक हेल्ड हमारा कैसे आएगा? Order size by two. Order size हमारा कितना हो चुका है? 1000 केजी। इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारा एवरेज स्टॉक जो हेल्ड आएगा वो 500 केजीज आएगा। और उसके बाद हम carrying cost per unit per annum निकालेंगे। Carrying cost per unit per annum कैसे निकालोगे? एक यूनिट का आप लोगे परचेज प्राइस, उसको 15% से मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी वही सेम ही तो आएगा, तीन रुपए। और अगर हम यहाँ पर कैरिंग कॉस्ट निकालें तो कैरिंग कॉस्ट का क्या फॉर्मूला होता है? एवरेज स्टॉक हेल्ड को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं carrying cost per unit per annum से, पर यूनिट पर एनम से। एवरेज स्टॉक हेल्ड हमने ऊपर निकाला 500 केजी और 500 को 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ये 1500 रुपये आता है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? पिचहत्तर सौ रुपये की हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट है और पंद्रह सौ रुपये की हमारी कैरिंग कॉस्ट है। 7500 और 1500 जो है वो B is the correct answer. इसको भी नोट करो आप।
आइए अब हम कुछ यहाँ पर एनालिसिस करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 15, 16 और 17 सेम ही थे, बस तीनों में क्या मैंने बदला था, ऑर्डर साइज बदला था। और यहाँ पर अब हम कुछ कंक्लूजन्स ड्रॉ करने लगे हैं। सबसे पहले जब हमने क्वेश्चन नंबर 15 किया, मतलब जहाँ पर हमने ऑर्डर साइज 10,000 केजीज रखा, तो हमारा जो ऑर्डरिंग कॉस्ट था वो कितना था, 750 था, और कैरिंग कॉस्ट हमारा 15,000 था। नहीं तो 750 और 15,000 मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट कितना था, 750 था, और ये हमारा 15,000 था। ठीक, क्वेश्चन नंबर 16 में मैंने ऑर्डर साइज को बढ़ा दिया। अब मुझे बताइए ऑर्डर साइज को बढ़ाने से ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट पर क्या असर पड़ता है? सर हमने ये बात प्रूव की थी कि ऑर्डर साइज जब बढ़ता है तो ऑर्डरिंग कॉस्ट गिरेगी। ऑर्डर साइज बढ़ाने से ऑर्डरिंग कॉस्ट क्यों गिर जाएगी? क्योंकि जब आप ऑर्डर साइज बढ़ाओगे, मतलब मार्केट से आप ज्यादा मंगवाओगे एक बारे में, तो अब आपको पूरे साल में कम ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे, और कम ऑर्डर प्लेस करोगे तो आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट गिर जाएगी, क्योंकि कॉस्ट पर ऑर्डर जो है वो कांस्टेंट रहता है। लेकिन कैरिंग कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि ज्यादा मंगवाएँगे तो ज्यादा कैरी भी तो करना पड़ेगा, ज्यादा पैसा भी तो ब्लॉक होगा, और ज्यादा आ, क्योंकि कैरी करेंगे तो कैरिंग कॉस्ट बढ़ेगा, क्योंकि कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डर साइज के बीच में डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है, पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, तो इसलिए कैरिंग कॉस्ट बढ़ेगी। इसका मतलब ये बात तो क्लियर है क्वेश्चन नंबर 16 में। अभी देख लेते हैं हमने क्या निकाला है। क्वेश्चन नंबर 16 में ऑर्डरिंग कॉस्ट 750 से कम आने वाली है और कैरिंग कॉस्ट 15,000 से ज्यादा आने वाली है। नहीं, क्योंकि ऑर्डरिंग कॉस्ट जो है ऑर्डर साइज बढ़ाओगे तो गिर जाएगी, तो ये 750 से और गिर जाएगी, लेकिन जो कैरिंग कॉस्ट है वो अगर हम ऑर्डर साइज बढ़ाएँगे तो वो इंक्रीज हो जाती है। तभी आप देखिए क्वेश्चन नंबर 16 में हमारा जो ऑर्डर साइज ऑर्डरिंग कॉस्ट तीन सौ रुपये हो गया, साढ़े सात सौ से गिर के कितना हो गया, तीन सौ रुपये हो गया, और हमारा कैरिंग कॉस्ट देखो बढ़ के कितना हो गया, सैंतीस हजार पांच सौ हो गया। आओ जरा ये भी लिख लेते हैं यहाँ पे एक बार, ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा तीन सौ हो गया, और ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा सैंतीस हजार पांच सौ हो गया। तो आप अगर देखें क्वेश्चन नंबर 15 और 16 के बीच में अगर हम कंपैरिजन करें तो हमने क्या किया है, देखो सबसे पहले तो हमने ऑर्डर साइज को इंक्रीज किया है, ऑर्डर साइज बढ़ा है, 15 और 16 के बीच में कंपैरिजन देखो ऑर्डर साइज बढ़ा है, और उस ऑर्डर साइज बढ़ने की वजह से हमारी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो गिर गई, साढ़े सात सौ, तीन सौ रह गई, और जो हमारी कैरिंग कॉस्ट है वो बढ़ गई, क्योंकि एक का इनवर्स रिलेशनशिप होता है और दूसरे का पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। और अगर आप यही क्वेश्चन नंबर 17 में देखेंगे तो हमने ऑर्डर साइज कितना कर दिया, 1000 के। मैं डेलिबरेटली मैंने एक क्वेश्चन में ऑर्डर साइज को बढ़ाया और दूसरे क्वेश्चन में ऑर्डर साइज को घटाया। अब जब देखें आप तो 1000 ऑफ कोर्स 25,000 से भी कम है और 10,000 से भी कम है, मतलब मैंने ऑर्डर साइज को इस बार रिड्यूस किया। अब ऑर्डर साइज अगर हम आ, कम कर देते हैं तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि हमारी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि अगर हमने ऑर्डर साइज कम किया है, मतलब हम कम एक बारी में खरीद के लेके आएँगे तो मार्केट से अब हमें ज्यादा ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे, और ऑर्डर बढ़ा दोगे तो ऑर्डरिंग कॉस्ट बढ़नी बढ़नी है। मतलब इस बार हमारी जो भी ऑर्डरिंग कॉस्ट आएगी वो पक्का पक्का साढ़े सात सौ से ज्यादा ही आएगी।
क्योंकि हमने दस हजार से भी कम कर दिया ऑर्डर साइज। और हमारी कैरिंग कॉस्ट जो निकल के आएगी, क्योंकि हम अब एक हजार ही मंगवा रहे हैं, मतलब हमें अब कैरी भी कम करना पड़ेगा। भाई अगर हम ऑर्डर साइज कम करेंगे तो एवरेज स्टॉक हेल्ड कम होगा, और एवरेज स्टॉक हेल्ड का क्या मतलब, हमें कम कैरी करना पड़ रहा है, और कैरिंग कैरिंग कम, कैरी कम करेंगे तो ऑफकोर्स कैरिंग कॉस्ट भी हमारी जो है वो रिड्यूस हो जाएगी। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का हमारा क्या आंसर है, 7500 का हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट है और पंद्रह सौ, मात्र पंद्रह सौ रुपए का कैरिंग कॉस्ट है। तो मैं अगर इसको भी यहां पे लिख दूं तो हमारा साढ़े सात हजार रुपए और ये पंद्रह सौ रुपए। और यहां पर अगर आप देखें तो आपने क्या किया है, इस बार आपने ऑर्डर साइज को रिड्यूस किया है, और ऑर्डर साइज को रिड्यूस करने से ऑर्डरिंग कॉस्ट आपकी बढ़ गई, साढ़े सात सौ से बढ़ के सेवेंटी फाइव हंड्रेड हो गई, और कैरिंग कॉस्ट तो आपकी बहुत जबरदस्त तरीके से गिरी है, पंद्रह हजार से आपकी कैरिंग कॉस्ट कितनी रह गई, पंद्रह सौ, और अगर इससे कंपेयर करोगे तो बहुत ही ज्यादा गिर गई कैरिंग कॉस्ट। तो हमने ये बात फिर से यहाँ पर ऑब्जर्व करी कि ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होता है और ऑर्डर साइज और कैरिंग कॉस्ट के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। अब सवाल ये उठता है कि हम अब करें क्या भाई, अगर हम एक कॉस्ट बचाते हैं तो दूसरी की जो है वो इंक्रीज हो जाती है, दूसरी को बचाते हैं तो पहली इंक्रीज हो जाती है। तो हमें अब पता है क्या फोकस करना है। अब हम बातें ही बातों में अपने अगले कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ रहे हैं। अब हमें फोकस क्या करना है, एक ऐसा ऑर्डर साइज ढूंढना है जहां पर हमारी कॉस्ट कम से कम हो। जैसे कि अगर मैं आपसे सिर्फ इन तीनों ऑर्डर साइजेस के बीच में पूछूं कि मैं अगर आपसे ये पूछूं कि बताइए इन तीनों में से अगर आपको कोई एक ऑप्ट करना हो तो कौन सा ऑप्ट करोगे? सर आप यही कहेंगे ना कि जहां पर हमारी टोटल कॉस्ट मिनिमम आ रही है हम वो ऑप्ट कर लेंगे। मैं अगर यहां पे ऑर्डरिंग और कैरिंग का सम करता हूं तो ये कितना आता है, ये आता है पंद्रह हजार सात सौ पचास। अगर मैं यहां पर ऑर्डरिंग और कैरिंग का सम करूंगा तो ये कितना आएगा, फिफ्टीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। यहां पर अगर ये सम करोगे तो कितना आएगा, थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड। और यहां पे ये अगर सम करोगे तो सिर्फ नौ हजार आ रहा है। मतलब मैं किसी एक को ना पकड़ के दोनों के सम को अगर मैं एनालाइज करूं, दोनों के सम पर फोकस करूं, मतलब दोनों का जो जोड़ निकल के आता है ऑर्डरिंग और कैरिंग का, उस पर अगर मैं फोकस करता हूं तो मैं एक सही और बेहतर डिसीजन ले पाता हूं। मतलब मुझे अगर इन तीनों में से किसी एक को ऑप्ट करना हो तो मैं ये देखूंगा कि मुझे दोनों का सम कहां पर कम से कम देना पड़ रहा है। दोनों का सम मिनिमम इन तीनों में से कौन सा आ रहा है, इन तीनों में सबसे कम सम तो यहीं पे आ रहा है। मतलब अगर मुझे इन तीनों में से ही कोई एक चॉइस करनी हो तो मैं तो फिर यही बोलूंगा भाई वन थाउजेंड केजी ऑर्डर करें। अब आपके दिमाग में एक सवाल ये आ सकता है कि सर आप ऐसे कैसे, आप ऐसे डिसाइड कर सकते हैं, एक परचेज कॉस्ट भी तो होती है, आपने तीन कॉस्ट लिखवाई थी, यहां तो आप सिर्फ दो ही कॉस्ट का सम देख रहे हो। देखो परचेज कॉस्ट का ना ऑर्डर साइज से कोई रिलेशनशिप है ही नहीं। Purchase cost will remain constant. Generally purchase cost constant रहती है, वो भी एक्सेप्शंस में आगे देखेंगे बदल सकती है, लेकिन जनरली परचेज कॉस्ट जो होती है वो कांस्टेंट रहती है। फॉर एग्जांपल आप एक बारी में दस हजार मंगवाओ, एक बारी में पच्चीस हजार मंगवाओ, या एक बारी में सिर्फ हजार केजी मंगवाओ, आपको पूरे साल भर में तो सेम ही मंगवाना ना, ढाई लाख केजी। भाई एनुअल रिक्वायरमेंट तो हमारी तीनों ही क्वेश्चन में कितनी थी, ढाई लाख केजी। अब वो आटे वाला एग्जाम्पल याद करो, आप एक बारी में मम्मा अगर आपसे दस केजी मंगवाती हैं या पचास केजी मंगवाती हैं या सौ केजी ही मंगवा लेती हैं, पूरे साल भर में तो आपको सौ केजी ही चाहिए ना। आपके ऑर्डर साइज बदलने से आपकी एनुअल रिक्वायरमेंट थोड़ी बदलती है। मतलब मैं अगर सपोज आपसे यही पूछूं कि बताइए यहां पर अगर मुझे परचेज कॉस्ट निकालना हो तो परचेज कॉस्ट कैसे निकालोगे? सर परचेज कॉस्ट निकालने का तरीका होता है एनुअल रिक्वायरमेंट, मतलब number of units purchased in a year multiplied by purchase price per unit. आप कोई भी क्वेश्चन उठा लो, आपकी एनुअल रिक्वायरमेंट मतलब पूरे साल भर में कितना परचेज करोगे, ढाई लाख केजी तो परचेज कर रहे हो ना, और हर एक यूनिट का प्राइस कितने रुपए था, बीस रुपए था। मैं अगर मान लो तीनों ही क्वेश्चंस में अगर परचेज कॉस्ट कंप्यूट करता हूं तो मुझे कंप्यूट करके बताओ कितनी आएगी। आप क्या कहोगे सर ढाई लाख केजी मंगवाने हैं, एक केजी बीस रुपए का है, इसका मतलब पचास लाख रुपए की परचेज कॉस्ट है। क्या क्वेश्चन नंबर सोलह में बदल जाएगी क्या? नहीं, ढाई लाख केजी तो मंगवाएंगे पूरे साल में, यहां पर भी पचास लाख ही आएगी, तो यहां पर भी, यहां पर भी सर पचास लाख ही आएगी। मतलब परचेज कॉस्ट का ऑर्डर साइज के साथ कोई रिलेशन नहीं है। जैसे ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप है, ऑर्डर साइज और कैरिंग कॉस्ट के बीच में पॉजिटिव या डायरेक्ट रिलेशनशिप है, लेकिन ऑर्डर साइज और परचेज कॉस्ट के बीच में कोई रिलेशनशिप एज सच है ही नहीं। Purchase cost will remain constant. कुछ एक्सेप्शन है जहां पर वो भी बदल सकता है, लेकिन अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला तो भाई सिंपल सी बात, लॉजिकल सी बात है, ऑर्डर साइज सिंपली क्या है कि मैं एक बारी में कितना मंगवा रहा हूं, तो पूरे साल भर में तो जो आपकी एनुअल रिक्वायरमेंट रहेगी वो तो सेम ही रहेगी ना। आप एक बारी में चाहे जितना मर्जी लेके आओ, पूरे साल भर तो आपको वही क्वांटिटी मंगवाना होगा ना जो आपका मंगवाना होता है। जैसे ढाई लाख यहां पर केजी मंगवाना तो पूरे साल तो ढाई लाख ही है। आपके नंबर ऑफ ऑर्डर ही तो बदले, और नंबर ऑफ ऑर्डर क्यों बदले? क्योंकि आपने यहां पर जो है ऑर्डर साइज बदल दिया, लेकिन एनुअल रिक्वायरमेंट ढाई लाख ही है। तो ध्यान रखें, डिसीजन मेकिंग के लिए अगर हमें बोला बोला जाए कि बताओ कौन कौन सी कॉस्ट कंसिडर करनी है, तो ऑर्डरिंग और कैरिंग का सम देखते हैं कि वो मिनिमम कहां पर है। जहां पर वो मिनिमम होगा हम उस वाले ऑर्डर साइज को ऑप्ट कर लेते हैं। लेकिन हाँ, कई बार क्वेश्चन क्लरिकल काम करने के लिए बोलेगा भाई टोटल कॉस्ट निकाल के बताओ, और टोटल कॉस्ट निकाल के दे देंगे उसको। परचेज कॉस्ट भी कभी-कभी मैटर करेगी, पर अगर परचेज कॉस्ट के बारे में कुछ नहीं बोला तो हम यही मान के चलते हैं कि वो सेम ही रहती है। तो इसलिए हमारा सारा फोकस जो है वो किस पर होता है, वो ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट पर होता है। तो अगर इन तीनों में से मैं अगर आपसे पूछूं कि बताओ कौन सा ऑर्डर साइज ऑर्डर करोगे, तो आप क्या बोलेंगे, वन थाउजेंड केजी। लेकिन ये भी सबसे सस्ता ऑर्डर साइज नहीं है।
अभी हमें, अभी हम एक ऐसा ऑर्डर साइज निकाल सकते हैं जो इससे भी ज्यादा कम कॉस्ट देगा हमको। इन तीनों में से तो हाँ एक हजार सही है, लेकिन अगर क्या मैं ये पूछूं क्या इससे भी कुछ बेहतर है? हाँ इससे भी कुछ बेहतर है। मतलब एक हजार ऑर्डर साइज जो आपने यहां पे रखा है इससे भी एक बेहतर ऑर्डर साइज होगा। वहां पर जो कॉस्ट निकल के आएगी वो मिनिमम निकल के आएगी। मतलब अब हमें यही ढूंढना है, जैसे हमने देखा इन तीनों में से मिनिमम कहां पे आ रही है, वन थाउजेंड केजी। अब अगला सवाल हमारा यह है क्या इससे भी कुछ मिनिमम हो सकता है? मतलब जो यहां पर नौ हजार सबसे कम सम आया है कॉस्ट का, क्या नौ हजार से भी कम कॉस्ट हो सकती है क्या? मैं कह रहा हूं हां हो सकती है। और उसी को ही निकालना अब सीखना है, और उसी को बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। मतलब ऐसी ऑर्डर क्वांटिटी या ऐसा ऑर्डर साइज जो इकोनॉमिकल है, जो सबसे सस्ता है। तो अब हम क्योंकि देख रहे हैं यहां पर एक कॉस्ट बढ़ेगी, दूसरी कॉस्ट घटेगी, दूसरी बढ़ेगी तो पहली घटेगी। अब हमें फोकस करना है कि दोनों का सम जो है वो मिनिमम कहां पर हो सकता है, और वो ऑर्डर साइज अगर हम ढूंढ पाए तो उससे सस्ता ऑर्डर साइज नहीं हो सकता। इसको नोट करना हो तो करो, फिर हम आगे की डिस्कशन को कंटिन्यू करें। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और एग्जाम का सबसे प्रबल दावेदार, मतलब अगर Inventory Management से क्वेश्चन बनेगा तो चांसेस है कि ये कॉन्सेप्ट जो है ये तो पक्का ही पूछा जाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट को आप बिल्कुल भी छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते। अब क्या है ये इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी? देखिए हमने अभी भी देखा कि ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप है, ऑर्डर साइज और कैरिंग कॉस्ट के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप है, एक बढ़ता जा रहा है एक घटता जा रहा है। तो अब हमें एक ऐसा रास्ता ढूंढना है जहां पर हम ये कह सके कि भाई ये ऑर्डर साइज ना सबसे बेस्ट है। अब ये तो करना है ना, कोई ना कोई तो एक ऑर्डर साइज हमें चूज करना ही पड़ेगा, किसी ना किसी एक ऑर्डर साइज को तो हमें बोलना ही पड़ेगा हाँ ये वो क्वांटिटी है जो हम हर बार ऑर्डर करेंगे। और हम कौन सी क्वांटिटी ऑर्डर करना चाहेंगे जहां पर हमारी टोटल कॉस्ट मिनिमम आएगी। और अभी अभी आपने देखा परचेज कॉस्ट तो हालांकि ऑर्डर साइज से कोई उस पर फर्क पड़ता नहीं, इसलिए परचेज कॉस्ट को फिलहाल साइड में रखो क्योंकि वो तो सेम ही रहने वाली है। तो मेन डिसीजन मेकिंग क्राइटेरिया जो है वो किस पर बेस्ड होना चाहिए? ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट। और ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट भी अलग-अलग नहीं, क्योंकि एक को बचाओगे दूसरा बढ़, बढ़ जाएगा, दूसरे को बचाओगे पहला बढ़ जाएगा। तो हमें फोकस किस पर करना है? सम पर, ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट के सम पर। तो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी वो ऑर्डर साइज है। पहले तो इस बात को अपने दिमाग में अच्छे से डालिए कि ये एक ऑर्डर साइज है। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या है? एक ऑर्डर साइज है। इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, ये ऑर्डर क्वांटिटी ही है, लेकिन सबसे इकोनॉमिकल है, मतलब सबसे सस्ता ऑर्डर साइज यही वाला होगा, इससे बेहतर डील नहीं हो सकती। अगर आप ईओक्यू ऑर्डर कर रहे हैं इसका मतलब बेस्ट डील मिली है आपको, इससे बेहतर ऑर्डर साइज हो ही नहीं सकता।
अब क्योंकि हमने ये बात ऑब्जर्व करी कि हम किसी एक पे फोकस नहीं करेंगे, हम किस पर फोकस करेंगे, सम पर फोकस करेंगे, तो सबसे पहले तो आप इस बात को समझें, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी वो ऑर्डर साइज है जहां पर ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का सम मिनिमम आएगा। मतलब ये कि पहली कंडीशन इस ऑर्डर साइज के लिए जो पूरी होनी जरूरी है कि ये एक ऐसा ऑर्डर साइज है, ध्यान रखें ऑर्डर साइज है जहां पर ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का सम क्या होगा, मिनिमम होगा। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन कि ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट बराबर होगी, ordering cost will be equal to carrying cost. अब जरा देखिए जो हमने अभी अभी तीन क्वेश्चन सॉल्व किए, इन तीनों में माना कि सम ऑफ ऑर्डरिंग और कैरिंग इस 1000 केजी पे था, यहां पर सबसे कम सम आया था, 9000 का सम आया था, लेकिन क्या ये ईओक्यू है? अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या ये ईओक्यू है, नहीं, ये ईओक्यू नहीं है, क्योंकि ईओक्यू होने के लिए एक और दूसरी कंडीशन भी पूरी होना जरूरी है, और वो ये कि ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट बराबर होनी चाहिए। यहां पर आप देखिए ऑर्डरिंग कॉस्ट 7500 है और कैरिंग कॉस्ट 1500 है, मतलब ये बराबर नहीं है। इन तीनों में से अगर मैं पूछूं कि हाँ तीनों में से सबसे ज्यादा इकोनॉमिकल कौन सा है, वो तो 1000 केजी का ऑर्डर साइज है, लेकिन ये ईओक्यू नहीं है, ये सबसे सस्ता ऑर्डर साइज नहीं है। इन तीनों में सस्ता होगा लेकिन सबसे सस्ता नहीं है, क्योंकि सबसे सस्ता वो ऑर्डर साइज होगा जहां पर ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट भी बराबर होगी, दोनों इक्वल होंगी। आप कुछ ऐसा समझ लो, मान लो दो फ्रेंड्स हैं और एक फ्रेंड जो है ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा है और एक फ्रेंड जो है वो किसी बड़ी सी बिल्डिंग के 25वें फ्लोर पे खड़ा है। एक फ्रेंड कहां खड़ा है? ग्राउंड फ्लोर पे। एक कहां खड़ा है? 25वें फ्लोर पे खड़ा है। एक ऊपर जा रहा है और दूसरा नीचे आ रहा है। भाई जैसे जैसे ऑर्डर साइज बढ़ाओगे तो एक कॉस्ट घटेगी, एक बढ़ेगी, ऐसे होगा ना। जैसे जैसे ऑर्डर साइज बढ़ाएंगे ऑर्डरिंग कॉस्ट घटेगी और कैरिंग कॉस्ट बढ़ेगी। तो सोचो एक ऊपर जा रहा है और एक नीचे आ रहा है, बीच में कहीं तो दोनों मिलेंगे ना। भाई एक अगर ऊपर जा रहा है, एक नीचे आ रहा है, एक कॉस्ट बढ़ रही है, एक कॉस्ट घट रही है, एक फ्रेंड ग्राउंड फ्लोर से ऊपर की तरफ जा रहा है और एक, एक फ्रेंड 25वें माले से नीचे की तरफ आ रहा है, तो कहीं तो दोनों बीच में मिलेंगे ना। ठीक ऐसे ही है, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट कहीं तो बीच में बराबर होंगी ना। जब एक कॉस्ट लगातार बढ़ती जाएगी, एक कॉस्ट लगातार घटती जाएगी, तो कहीं तो दोनों के दोनों का बीच में मिलाप होगा। और जहां वो दोनों बराबर आ जाएं, जिस ऑर्डर साइज पे वो दोनों बराबर आ जाएं, उसी, उसी ऑर्डर साइज को हम बोलेंगे यही ईओक्यू है। मतलब ये कि यहां पर यह दावा है इस ऑर्डर साइज के अलावा किसी और ऑर्डर साइज पर कॉस्ट कम आ ही नहीं सकती, ईओक्यू पे ही आ सकती है। हालांकि इसके कुछ एक्सेप्शंस होंगे, लेकिन वो कारण कुछ और है। लेकिन मेन अगर हम एक बेसिक रैशनल, बेसिक एक अगर हम कंक्लूजन ड्रॉ करें तो वो ये कि इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, नाम ही देखो क्या है, ये एक इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी है, सबसे सस्ती ऑर्डर क्वांटिटी है।
अब यहाँ पर आप देखिए, हमारे ये ईओक्यू कंप्यूट करने का फॉर्मूला क्या है। ईओक्यू कंप्यूट करने का फॉर्मूला है square root of two into A into O divide by C, जहाँ पर ए क्या है एनुअल रिक्वायरमेंट, ओ क्या है कॉस्ट पर ऑर्डर और सी क्या है carrying cost per unit per annum. फिर से बोलते हैं ईओक्यू का फॉर्मूला क्या है, square root of two into A into O divide by C, जहाँ पर ए क्या है एनुअल रिक्वायरमेंट, ओ क्या है कॉस्ट पर ऑर्डर और सी क्या है carrying cost per unit per annum. अब मैं आपको एक छोटी सी बात और बताऊँगा। देखो ये एक डिटेल्ड रिवीजन क्लास है। Inventory Management जो रेगुलर बैच में हम करते हैं, प्रॉपर बिल्कुल आपका हाथ पकड़ के एक एक चीज लिखवाना और एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाना, रेगुलर बैच का Inventory Management भी यूट्यूब पर अपलोडेड है। अगर आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाएँगे वहाँ पर ये फॉर्मूला मैंने मैथमेटिकली डिराइव भी करवाया, मतलब वहाँ पर हमने इसका डेरिवेशन भी किया है। हालाँकि डेरिवेशन हमारे एग्जाम के लिए बिल्कुल भी रिलेवेंट नहीं है, चाहे आप डिस्क्रिप्टिव पैटर्न के बच्चे हो या एमसीक्यू पैटर्न के बच्चे हो, डेरिवेशन हमारे एग्जाम में नहीं पूछी जाती, पर मैंने मैथमेटिकली वहाँ पर डिराइव करवाया है। अगर आपका अटेम्प्ट अभी इमीडिएट ड्यू नहीं है, मतलब इमीडिएटली आपका अटेम्प्ट ड्यू नहीं है, आप आराम से, मतलब अभी जैसे अभी मान लो दिसंबर का अटेम्प्ट आने वाला है, आपको जून में एग्जाम देने हैं, तो आप वो वाला जो रेगुलर बैच का है वो भी देख सकते हैं। लेकिन अगर आपका अटेम्प्ट जल्दी ही आने वाला है फिर तो मैं कहूँगा कि डेरिवेशन की एज सच कोई जरूरत नहीं है आपके लिए। फिर भी अगर आपको डेरिवेशन समझनी है तो आप हमारे रेगुलर बैच की क्लासेस में देख सकते हैं। ठीक, मैं अभी फिलहाल इस डेरिवेशन पर नहीं जा रहा हूं। हमारा ईओक्यू कंप्यूट करने का एक फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला क्या है, हमें छतरी के अंदर मतलब स्क्वायर रूट के अंदर two into A into O divide by C, जहाँ पर ए आपको पता ही है एनुअल रिक्वायरमेंट, किसका एनुअल रिक्वायरमेंट, रॉ मटेरियल का, और ओ भी आपको पता है क्या होता है कॉस्ट पर ऑर्डर, और सी क्या है carrying cost per unit per annum. अब हम इसी ईओक्यू पर कुछ और जो है एमसीक्यूज करते हुए कुछ बातें और भी डिराइव करेंगे। अब ना हम कुछ क्वेश्चंस की मदद से ईओक्यू के कॉन्सेप्ट को एनालाइज करेंगे और हम शुरुआत कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 18 से। क्वेश्चन नंबर 18 में अगर आप देखेंगे तो इसने हमसे ईओक्यू निकालने के लिए बोला है, ईओक्यू पर ऑर्डरिंग कॉस्ट कंप्यूट करने के लिए बोला है और ईओक्यू पर ही कैरिंग कॉस्ट कंप्यूट करने के लिए बोला है। सबसे पहले तो आप इस बात को समझे, ईओक्यू बोला है इसका मतलब वो हमसे इनडायरेक्टली एक ऑर्डर साइज निकालने के लिए ही तो कह रहा है, ऑर्डर साइज ही तो है। EOQ means what, order size. ये ऑर्डर साइज लेकिन बाकी ऑर्डर साइजेस के मुकाबले में अलग कैसे है? ये वो ऑर्डर साइज है जहाँ पर टोटल कॉस्ट सबसे कम आएगी, ये दावा है। इसके अलावा इस जो भी हम अभी ऑर्डर साइज निकालेंगे, इसके अलावा किसी भी और ऑर्डर साइज पर अगर आप टोटल कॉस्ट कंप्यूट कर लोगे तो आप देखोगे ज्यादा ही निकल के आएगी। हम अब ये सब बातें ना एनालाइज करेंगे, इसके बाद जो हम कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे वो भी इसी क्वेश्चन नंबर 18 से ही कनेक्टेड होंगे, मतलब 19 और क्वेश्चन नंबर 20 जो हम करेंगे, और फिर हम उन क्वेश्चंस की मदद से, जैसे अभी हमने 15, 16, 17 के बीच में एक एनालिसिस किया ना, ठीक ऐसे ही मैं क्वेश्चन नंबर 18 कराऊँगा फिर 19 कराऊँगा, उन दोनों के बीच में फिर देखेंगे कि अच्छा ये कंक्लूजन्स निकल के आ रहे हैं। आइए पहले क्वेश्चन 18 तो करें। सबसे पहले हमें यहाँ पर ईओक्यू कंप्यूट करना है। मुझे पहले आप ये बताइए ईओक्यू का फॉर्मूला क्या होता है। मैथमेटिकली अगर डिराइव होते हुए देखना है तो मैंने कहा रेगुलर बैच की क्लासेस भी डली हैं, आप वो देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम डेरिवेशन पे नहीं जाएंगे because वो एग्जाम के लिए रिलेवेंट नहीं है। ईओक्यू का फॉर्मूला होता है square root of two into A into O divide by C. अब यहां पर हमारा ए जो है वो कितना है, बीस हजार के जी है, हमें दे ही रखा है। ओ जो है मतलब कॉस्ट पर ऑर्डर एट रुपीज है और कैरिंग कॉस्ट हमें आठ परसेंट बताइए। आप मुझे बताइए आठ परसेंट किस चीज पर अप्लाई करोगे? सर ये आठ परसेंट हम क्योंकि परसेंटेज में दे रखी है, आपने बताया था एक यूनिट के परचेज प्राइस पर अप्लाई करते हैं। तो पहले हम सब चीजें लिख लेते हैं। हमारे पास क्या ए है? हाँ जी सर ए है। ए कितना है? रिक्वायरमेंट ऑफ मटेरियल दे रखा है बीस हजार के जी। अब कुछ बोला नहीं है कि ये मंथली है कैसा है, तो क्या मानेंगे, एनुअली दे रखा होगा। उसके बाद ओ, ओ मतलब क्या होता है, कॉस्ट पर ऑर्डर आठ रुपए है। उसके बाद सी, सी यहां पर क्या है, carrying cost per unit per annum. ठीक है, जो भी हम पूरा पूरा लिख रहे थे उसको हमने सिर्फ एक इनिशियल सी से यहां पे रिप्रेजेंट कर दिया है। और ये carrying cost per unit per annum कैसे निकलेगी, जो भी हमारा एक यूनिट का परचेज प्राइस होगा उस पर ये परसेंटेज अप्लाई कर देंगे तो सौ रुपए का आठ परसेंट होता है आठ रुपए, क्योंकि एक केजी का परचेज प्राइस सौ रुपए है तो सौ रुपए का आठ परसेंट मतलब आठ रुपए का हमारा कैरिंग कॉस्ट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, बस अब आपको इस फॉर्मूला में ये सारी इंफॉर्मेशन को डाल देना है। तो टू इंटू बीस हजार इंटू ओ आठ डिवाइडेड बाय आठ। जरा मुझे कैलकुलेट करके बताओ ये कितना आ रहा है। ध्यान रखना ऊपर छतरी भी है, स्क्वायर रूट प्रेस करना मत भूलिएगा। आपके कैलकुलेटर पे देखोगे एक छतरी मतलब स्क्वायर रूट का बटन होगा। कितना आ रहा है ये, 200 केजी आ रहा है। अभी तक हम जो क्वेश्चंस कर रहे थे वहां पर हमें ऑर्डर साइज दे रखा था, यहां पर हमने ऑर्डर साइज निकाला है, लेकिन ये है क्या, ऑर्डर साइज ही है। मतलब हमें 200 200 के लॉट्स में ऑर्डर करना चाहिए, हमारा ऑर्डर साइज 200 केजी होना चाहिए। अब इसने मुझसे क्या बोला है, दूसरी चीज जो मांगी है ईओक्यू हमने निकाल दिया। अब हमसे बोला है ई, इस ईओक्यू पर मतलब इस ऑर्डर साइज पर ऑर्डरिंग कॉस्ट कंप्यूट करना। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होता है सर? ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है number of orders multiplied by cost per order. मैं इसको डब्बे में डाल देता हूं। हमने पहली रिक्वायरमेंट पूरी कर ली है, अब हम दूसरी रिक्वायरमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। नंबर ऑफ ऑर्डर्स कैसे आते हैं सर? एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड करते हैं, बीस हजार को दो सौ से डिवाइड कर देंगे तो बताइए कितना आ रहा है सर? ये आ रहा है हंड्रेड ऑर्डर्स, मतलब आपको हंड्रेड ऑर्डर्स प्लेस करने पड़ेंगे। ठीक है, अब आप ऑर्डरिंग कॉस्ट निकाल लीजिए। नंबर ऑफ ऑर्डर्स हमारे सौ हैं और कॉस्ट पर ऑर्डर आठ रुपये है, आठ सौ रुपये की हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट आ जाएगी।
आठ सौ रुपए की ऑर्डरिंग कॉस्ट आ जाएगी। देखिए मैंने अभी अभी आपको बताया ईओक्यू वो ऑर्डर साइज है जहां पर सम ऑफ ऑर्डरिंग ऑर्डरिंग और कैरिंग मिनिमम होता है, ये भी हम प्रूव करेंगे। और दूसरी कंडीशन बताई जहां पर ऑर्डरिंग कॉस्ट इक्वल होती है कैरिंग कॉस्ट के, मतलब ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट बराबर होती है। क्योंकि ये ईओक्यू पर हमने ऑर्डरिंग कॉस्ट आठ सौ रुपए निकाली है और मैं जानता हूं ईओक्यू पर ऑर्डरिंग और कैरिंग बराबर होती है, इसका मतलब कैरिंग कॉस्ट मैंने अभी कंप्यूट नहीं करी है, मुझे पहले से ही पता है वो आठ सौ रुपए निकल के आएगा, क्योंकि ये ईओक्यू की कंडीशन है। अभी मैंने कैरिंग कॉस्ट निकाली नहीं है, पर हमें पहले से ही पता है क्योंकि ईओक्यू पर ये दोनों बराबर होती हैं, इसका मतलब अभी जब मैं कैरिंग कॉस्ट आपके सामने कंप्यूट करूंगा तो आप देखेंगे वो आठ सौ रुपए ही आएगा। अब आप मुझे पहले ये बताइए कैरिंग कॉस्ट कंप्यूट करने का फॉर्मूला क्या होता है? सर वो होता है average stock held multiplied by carrying cost per unit per annum. Carrying cost per unit per annum तो ऊपर आपने निकाल रखा है आठ रुपए है। एवरेज स्टॉक हेल्ड कैसे निकालते हैं सर? वो निकालते हैं order size by two. Order size हमारा कितना है इस क्वेश्चन में? दो सौ है, सौ केजी हो गया एवरेज स्टॉक हेल्ड। तो हमारा कैरिंग कॉस्ट कितना आ जाएगा? हंड्रेड के जी मल्टीप्लाइड बाय एट, आठ सौ रुपये। देख लो सेम ही आया, ये तो सेम आना ही था। तो हमारा आंसर क्या होगा सर? इसने ईओक्यू मांगा जो 200 केजी आया, फिर इसने ऑर्डरिंग कॉस्ट मांगी जो 800 रुपये आई, फिर इसने कैरिंग कॉस्ट मांगी वो भी 800 रुपये आई। 200 800 800, 200 800 800। A is the correct answer, A is the correct answer. Question 19 करेंगे ना तो फिर हम एनालिसिस भी करेंगे। अभी हमने सिंपली सॉल्व किया है, अब हम एनालिसिस करेंगे जब क्वेश्चन नंबर 19 को भी सॉल्व कर लेंगे। मैं अगला क्वेश्चन करवाऊं, एक बात याद रखना, यहां पर हमारी ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का सम कितना है सर? 800 ऑर्डरिंग कॉस्ट है और 800 कैरिंग कॉस्ट है, दोनों का सम कितना आया है? 1600 आया है। दोनों का सम कितना है? 1600 आया है। इस बात को ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और वो है क्वेश्चन नंबर 19। देखिए अगर आप क्वेश्चन नंबर 19 की इंफॉर्मेशन को देखेंगे तो आपको बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 18 जैसे ही दिखेगी। आप देखिए यहां पर भी हमारा एनुअल रिक्वायरमेंट वही 20,000 केजी है, कॉस्ट पर ऑर्डर आठ रुपए ही है और कैरिंग कॉस्ट भी अगर आप निकालोगे 100 का आठ परसेंट तो आठ रुपए ही आएगा।
और अगर ये तीनों डेटा सेम है तो इसका मतलब हमारा ईओक्यू तो वही सेम 200 केजी होना चाहिए, मतलब हमारा ऑर्डर साइज तो 200 केजी होना चाहिए। कोई भी समझदार इंसान इस डेटा को लेकर जब ऑर्डर साइज कंप्यूट करेगा तो 200 केजी आएगा, और हमें पता है 200 केजी से बेहतर ऑर्डर साइज नहीं हो सकता। लेकिन इस क्वेश्चन ने हमें क्या बोला है? इस क्वेश्चन ने बोला भाई ऑर्डर साइज मैं आपको बता रहा हूं, और वो कितना बताया है? 500 केजी बताया है। मतलब यहां पर हम जो बेस्ट हो सकता है उससे डेविएट कर रहे हैं, और अगर हम बेस्ट से डेविएट करेंगे तो ऑफ कोर्स उसका हमें हर्जाना तो भरना ही पड़ेगा। मतलब अभी अभी हमने जो इससे ठीक पहले क्वेश्चन किया वो बेस्ट ऑर्डर साइज था ईओक्यू 200 केजी, और वहां पर सम कितना आया था? 800 प्लस 800, 1600 रुपए सम आया था ऑर्डरिंग और कैरिंग का। यहां पर जब हम ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट निकालेंगे, जो कि इसने हमसे पूछा है, हम दावे के साथ बोल सकते हैं कि यहां पर ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट का जब सम आप देखोगे तो 1600 रुपए से तो ज्यादा ही आएगा। और वो क्यों होगा? क्योंकि ये ईओक्यू नहीं है, क्योंकि बेस्ट तो ईओक्यू ही होता है। ईओक्यू से बेस्ट डील मैंने कहा ना आपको नहीं मिल सकती। ये डेटा अगर दे रखा है 20,000 हमारा एनुअल रिक्वायरमेंट है, 8 रुपए कॉस्ट पर ऑर्डर और कैरिंग कॉस्ट भी 8 रुपए है, तो इन तीन चीजों की मदद से जो ऑर्डर साइज निकलेगा वो तो 200 केजी ही निकलेगा। पर क्वेश्चन ने अपना ऑर्डर साइज दे दिया तो हम ज्यादा कुछ बोल नहीं पाएंगे, भाई उसने बोला है कि 500 केजी का ऑर्डर साइज है। तो चलिए आइए पहले इस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को पूरा करते हैं और फिर हम एनालिसिस करेंगे कि क्या यहां पर जो है अलग चीजें हुई, मतलब क्या यहां पर जो है बदलाव आए हैं। सबसे पहले हमें ऑर्डरिंग कॉस्ट कंप्यूट करनी है। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला अब तो आपके दिमाग में अच्छे से सेट हो गया होगा। वो क्या होता है? नंबर ऑफ ऑर्डर लेते हैं और उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं कॉस्ट पर ऑर्डर से। और नंबर ऑफ ऑर्डर्स कैसे आते हैं सर? नंबर ऑफ ऑर्डर्स आते हैं एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड करके। 20,000 को जब मैं 500 से डिवाइड करूंगा, एनुअल रिक्वायरमेंट 20,000 केजी की है और ऑर्डर साइज 500 केजी है, तो 20,000 को 500 से डिवाइड करके आता है 40 ऑर्डर्स। और अगर अब आप ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालेंगे तो 40 orders multiplied by cost per order, 8 रुपए कॉस्ट पर ऑर्डर है, तो 320 का ऑर्डरिंग कॉस्ट आएगा। 320 का क्या आएगा? ऑर्डरिंग कॉस्ट आएगा। अब हमें क्या निकालना है? कैरिंग कॉस्ट। उसने दूसरी चीज पूछी है हमसे, तो कैरिंग कॉस्ट हमारे जो निकलता है उसका फॉर्मूला पहले बताइए सर। कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है average stock held multiplied by carrying cost per unit per annum.
एवरेज स्टॉक हेल्ड कैसे आता है सर? वो आता है order size by two. Order size हमारा कितना है सर? ऑर्डर साइज हमारा 500 है, तो 500 को 2 से डिवाइड करके क्या आएगा? 250 केजी, है ना। और carrying cost per unit per annum वो तो वही सेम ही आने वाला है, आठ रुपए ना, सौ रुपए का आठ परसेंट, वो तो आठ रुपए ही आएगा। तो कैरिंग कॉस्ट हमारी हो जाएगी एवरेज स्टॉक हेल्ड मतलब ढाई सौ मल्टीप्लाइड बाय आठ रुपए, दो हजार रुपए आ गई। बताओ, पिछली बार जानते हो जब हमने पिछला क्वेश्चन किया था जहां पर ईओक्यू हमारा ऑर्डर साइज था तो दोनों का सम 1600 था, दोनों का सम 1600 था। यहां तो अकेली कैरिंग कॉस्ट ही देख लो दो हजार रुपए हो गई, सम देख लो तेईस सौ बीस रुपए हो गया। मैंने कहा ना ईओक्यू बेस्ट डील है, उससे डेविएट करोगे तो आपको देखा देखोगे आप कि आपकी कॉस्ट में इंक्रीज आएगा ही आएगा। फिलहाल वो हम एनालिसिस करें, पहले इसका आंसर बताइए। इसने दो चीजें मांगी हमसे, ऑर्डरिंग कॉस्ट जो कि तीन सौ बीस रुपए आई है और कैरिंग कॉस्ट जो कि दो हजार रुपए आई है। तीन सौ बीस और दो हजार कौन से ऑप्शन में है? So C is the correct answer. अब हम इसको एनालाइज कर लेते हैं जो जो हमने क्वेश्चन नंबर अठारह और नाइनटीन में कैलकुलेशंस किए। क्वेश्चन नंबर एटीन में हमारे कैलकुलेशंस क्या थे सर? हमने क्वेश्चन नंबर एटीन में देखा कि हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट जो था वो एट हंड्रेड था और कैरिंग कॉस्ट भी हमारा एट हंड्रेड था और दोनों का सम कितना आया था? सिक्सटीन हंड्रेड आया था, नहीं? अच्छा, अभी जो हमने क्वेश्चन किया जहां पर पांच सौ केजी का ऑर्डर साइज था, हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट थ्री ट्वेंटी आया और हमारा जो कैरिंग कॉस्ट है वो टू थाउजेंड आया और दोनों का सम कितना हो गया हमारा? दोनों का सम जो हो गया वो तेईस सौ बीस रुपए हो गया। दोनों का सम क्या हो गया? तेईस सौ बीस रुपए हो गया। अब ना एक बात यहां पर जो आपको ऑब्जर्व करनी है, आप मुझे ये बताइए एटीन और नाइनटीन में अगर आप दोनों को कंपेयर करेंगे तो नाइनटीन में हमने ऑर्डर साइज को इंक्रीज किया है। ईओक्यू कितना था हमारा? दो सौ केजी था। हमने ऑर्डर साइज बढ़ाया है, मतलब ईओक्यू से ऊपर गए हैं। अगर हम ईओक्यू से ज्यादा ऑर्डर कर रहे हैं, मतलब पांच सौ केजी हमने जैसे ही ऑर्डर किया, तो आपको ये तो पता है कि हमारा ऑर्डर साइज जब बढ़ेगा तो ऑर्डरिंग कॉस्ट में तो सेविंग होनी होनी है, क्योंकि ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में क्या होता है? इनवर्स रिलेशनशिप होता है। हम अगर ये देखें हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट जब ईओक्यू ऑर्डर कर रहे थे तो आठ सौ रुपए थी, जैसे ही हम ईओक्यू से ऊपर गए, मतलब ऑर्डर साइज को बढ़ाया, तो ये तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है, हमें पता ही है ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो ये तो गिरनी ही थी, ये तो हमें पता है, हमारी सेविंग हुई है। अगर आप ऑर्डरिंग कॉस्ट को देखोगे अकेले तो आपको दिखेगा कि आपकी 480 रुपए की सेविंग्स हुई है, 800 रुपए की कॉस्ट आपकी घट के 320 हो गई है। लेकिन हमने कहा ना, एक कॉस्ट को बचाने के चक्कर में अगर पड़ गए तो दूसरी कॉस्ट इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि नुकसान कर बैठेंगे। आप देखिए कैरिंग कॉस्ट, क्योंकि उसका तो पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, ऑर्डर साइज बढ़ाओगे तो कैरिंग कॉस्ट बढ़ेगी बढ़ेगी। आप देखिए 800 से 1200, 800 रुपए से 2000 रुपए हो गई, 1200 का इंक्रीज आ गया। 480 रुपए बचाने के चक्कर में आपने कितने रुपए एक्स्ट्रा यहां पे लगवा दिए, 1200 रुपए। तो यहां पर हमारा एक्स्ट्रा खर्चा बैठा, एक्स्ट्रा खर्चा कितना बैठा, 1200 का एक्स्ट्रा खर्चा बैठा। तो आप जरा सोच के बताइए, एक कॉस्ट में आपकी 480 की माना बचत हुई, पर दूसरी कॉस्ट में आपकी 1200 रुपए की एक्स्ट्रा कॉस्ट लग गई, तो नेट में तो आपने एक्स्ट्रा ही दे दिया ना, 1200 रुपए एक्स्ट्रा दे के 480 बचा भी लिए, नेट में मैंने 720 रुपीज ज्यादा ही दिए हैं। आप टोटल भी करके देख लो तो टोटल में भी तो एक्स्ट्रा ही निकल के आया। एक्स्ट्रा कितना, 720। अगर आप देखिए कुछ बचत हुई, कुछ एक्स्ट्रा भी गया, तो नेट में तो एक्स्ट्रा ही दिया ना, कितना एक्स्ट्रा दिया, 720 का। तो आप अगर देखिए एक कॉस्ट बचाने के चक्कर में अगर आप पड़ोगे तो दूसरी इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि आपका नेट नेट देखोगे तो नुकसान ही हो जाएगा। तो बेस्ट डील अभी हमने क्या ऑब्जर्व करी, ईओक्यू। हमने ईओक्यू से ज्यादा ऑर्डर करने की कोशिश अगर करी तो ऑर्डरिंग कॉस्ट में मामूली सी बचत तो हो गई, लेकिन कैरिंग कॉस्ट हमारी इतनी ज्यादा शूटअप कर गई कि नेट में हमारा अगर देखें तो सम ऑफ ऑर्डरिंग और कैरिंग जो है वो नेट में बढ़ा हुआ ही दिखा। मेरे ख्याल से ये एनालिसिस आपको समझ में आया होगा, इसको अब आप नोट कीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है क्वेश्चन नंबर 20। अब आप देखें क्वेश्चन नंबर 18 जो हमने किया था वो बेसिक हमने उसमें ईओक्यू निकाला था, 200 केजी का आया था। 200 केजी पर ऑर्डरिंग और कैरिंग का सम कितना था, 1600 था, 800 800 रुपये आया था। ऑर्डरिंग और कैरिंग बराबर थी और सम जो था वो 1600 था, ठीक है ना। फिर 19 में मतलब उसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमने लिया उसमें मैंने ऑर्डर साइज आपको 200 केजी से ज्यादा लेके दिखाया। मतलब अगर हम ऑर्डर साइज ईओक्यू से ऊपर रखते हैं, 200 के ऊपर कितना रखा, 500, आप कुछ और भी रख के देखोगे तो आपका सम पक्का पक्का बढ़ेगा ही बढ़ेगा। इस क्वेश्चन नंबर 20 को देखो तो सेम इंफॉर्मेशन है, 18 जैसी ही इंफॉर्मेशन है। यहां पर भी आप देखोगे एनुअल रिक्वायरमेंट वही 20,000 है, और कॉस्ट पर ऑर्डर आठ रुपए है और कैरिंग कॉस्ट निकालोगे तो आठ रुपए ही आएगा, सब कुछ सेम है। इस बार मैंने ऑर्डर साइज हंड्रेड केजी का रखा। मैंने कहा अगर ईओक्यू से कम ऑर्डर करते हैं तब देख लेते हैं क्या होता है। अगर ईओक्यू से कम ऑर्डर कर रहे हैं, ध्यान रखें, लेकिन ईओक्यू तो नहीं है ना, ईओक्यू ही बेस्ट डील है। ईओक्यू से कम भी करके देख लो आप, आपका सम ऑफ ऑर्डरिंग कैरिंग ज्यादा ही आएगा। और यहां पर इसने हमसे क्या मांगा है, ऑर्डरिंग और कैरिंग। आइए अब एक एक करके निकाल देते हैं। सबसे पहले हमारा ऑर्डर साइज बदलेगा तो हमें क्या निकालने पड़ेंगे, नंबर ऑफ ऑर्डर्स नहीं निकालने पड़ेंगे। नंबर ऑफ ऑर्डर्स कैसे आते हैं, एनुअल रिक्वायरमेंट को ऑर्डर साइज से डिवाइड करके बीस हजार को डिवाइड कर देंगे सौ से, दो सौ ऑर्डर, दो सौ ऑर्डर्स, टू हंड्रेड ऑर्डर्स। तो हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट कैसे आएगी, नंबर ऑफ ऑर्डर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे कॉस्ट पर ऑर्डर से। ये लो जी सोलह सौ आ गई। अकेली ऑर्डरिंग कॉस्ट ही सोलह सौ है, जबकि ईओक्यू वाला मतलब अठारह नंबर क्वेश्चन में सम था सोलह सौ, यहां पे अकेली ऑर्डरिंग कॉस्ट सोलह सौ रुपए हो चुकी है। इसके बाद कैरिंग कॉस्ट कंप्यूट करोगे, उसके लिए एवरेज स्टॉक हेल्ड चाहिए होगा जो कि ऑर्डर साइज बाय टू करके आता है, तो ये फिफ्टी केजी हो गया। Carrying cost per unit per annum तो वही आठ रुपए ही निकलेगी ना। तो कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होता है average stock held fifty KG multiplied by आठ, ये लो जी चार सौ रुपये आता है। तो अगर मुझे आंसर देना हो तो क्या देंगे, सोलह सौ रुपये की ऑर्डरिंग कॉस्ट, चार सौ रुपये की कैरिंग कॉस्ट, सोलह सौ और चार सौ, सही आंसर क्या हो जाएगा, A. A is the correct answer. आप सम देख लीजिए, बढ़ गया ना वापस। कंपैरिजन ध्यान रखें, नाइनटीन ट्वेंटी का नहीं कर रहे हैं, किसका कर रहे हैं, ईओक्यू का, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। ईओक्यू एटीन में किया था, एटीन में हमने ईओक्यू निकाला और ट्वेंटी में हमने ईओक्यू से कम ऑर्डर साइज करके देखा, नाइनटीन में हमने ईओक्यू से ज्यादा ऑर्डर साइज करके देखा। मैंने आपको दोनों इसलिए करके दिखा दिए कि एक बार, अ, अगर हम ईओक्यू से ऊपर की तरफ भी जाते हैं या ईओक्यू से नीचे की तरफ भी आते हैं, ईओक्यू से ज्यादा ऑर्डर करें या ईओक्यू से कम ऑर्डर करें, फायदा आपको ईओक्यू पे ही होगा, मतलब टोटल कॉस्ट मिनिमम ईओक्यू पर ही आएगी।
चलिए 18 और 20 नंबर, इन दोनों क्वेश्चंस का भी हम एक बार कंपैरिजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 जहां पर हमने ईओक्यू ऑर्डर किया था वहां पर ऑर्डरिंग कॉस्ट 800 और कैरिंग कॉस्ट भी 800 आई थी और सम कितना हो गया था, 1600 का सम था। और जो क्वेश्चन हमने अभी अभी सॉल्व किया क्वेश्चन नंबर 20, इसमें ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी 1600 आई और कैरिंग कॉस्ट हमारी कितनी आई है, 400 रुपए आई है। तो दोनों का सम कितना आया, 2000 आया। ऑफ कोर्स ज्यादा आया नहीं। अब आप जरा सोचिए, हमने यहां पर ईओक्यू से कम ऑर्डर किया है, ईओक्यू से कम ऑर्डर करेंगे इसका मतलब कम कैरी करना पड़ा होगा, और कम कैरी करेंगे तो of course carrying cost reduce होनी थी। अगर हम ऑर्डर साइज घटाएंगे तो कैरिंग कॉस्ट भी घटती है, और आप देखिए कैरिंग कॉस्ट हमारी घटी है क्योंकि कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डर साइज के बीच में पॉजिटिव या डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है। यहां पर हमारी डेफिनेटली सेविंग्स हुई है, एक कॉस्ट में हमारी बचत हुई है, 400 रुपए की बचत हुई है। लेकिन मैंने कहा ना एक कॉस्ट के पीछे भागेंगे तो दूसरी काफी ज्यादा बढ़ जाएगी, और वो ज्यादा बढ़ेगी तो हमें नेट में नुकसान ही हो जाएगा। इसलिए बेस्ट तो ईओक्यू ही है, जो बेस्ट ऑर्डर साइज है वो ईओक्यू ही है। और आप देखिए आपने, क्योंकि आपको पता है आप अगर ऑर्डर साइज को घटाएंगे तो अब आपको ज्यादा ऑर्डर प्लेस करने पड़ेंगे, ज्यादा ऑर्डर प्लेस करोगे तो हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी। हमारी ऑर्डरिंग कॉस्ट जो एक्स्ट्रा लगी है वो 800 रुपए एक्स्ट्रा लग गई, मतलब 400 रुपए की बचत तो कर ली, पर उस 400 की बचत के पीछे हमने 800 रुपए एक्स्ट्रा दे दिए। तो नेट में हमारा कितना एक्स्ट्रा कॉस्ट लग गई, नेट में हमारी जो एक्स्ट्रा कॉस्ट लगी है वो 400 रुपए लगी है। देखो जो वो बेसिक प्रिंसिपल था कि ऑर्डर साइज और ऑर्डरिंग कॉस्ट के बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होता है, ऑर्डर साइज और कैरिंग कॉस्ट के बीच में पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, वो यहाँ पे अप्लाई होते हुए दिख रहा है हमें। हाँ, हमने जब ऑर्डर साइज ईओक्यू से ऊपर किया तो एक कॉस्ट हमारी बची, ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी बची, लेकिन दूसरी कॉस्ट बहुत ज्यादा लग गई, नेट में हमें नुकसान ही हो गया क्योंकि ईओक्यू से डेविएट कर गए। हमने जब ऑर्डर साइज ईओक्यू से नीचे किया तो जो वो प्रिंसिपल है उसके अकॉर्डिंगली कैरिंग कॉस्ट में तो हमारी बचत होनी ही थी ना, वो हुई भी है, लेकिन ऑर्डरिंग कॉस्ट प्रोपोर्शनली देखोगे तो ज्यादा लग गई, नेट में हमें यहां पर भी नुकसान हो गया। तो इन तीनों क्वेश्चंस को करके आपको क्या पता लगा, ईओक्यू ही बेस्ट डील है। ये ध्यान रखिएगा हमेशा, ईओक्यू ऑर्डर साइज होता है, ये वो ऑर्डर साइज होता है जहां पर कॉस्ट सबसे कम आती है। है ये भी ऑर्डर साइज ही, हम ईओक्यू जब निकालते हैं तो ऑर्डर साइज ही निकाल रहे होते हैं। चलिए अब हम कुछ एग्जाम के एमसीक्यूज देख रहे हैं और शुरुआत हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 21 से, जो कि दिसंबर 2019 में आया था। एक सिंपल सा थियरी एमसीक्यू पूछा गया इस, इस ईओक्यू के ऊपर। कहता है EOQ determines the order size that minimize the total inventory cost, the order size where ordering cost is lowest. Ordering cost lowest जरूरी तो नहीं है भाई, नहीं, ऑर्डरिंग कॉस्ट, अगर हमें ऑर्डरिंग कॉस्ट लोएस्ट करनी हो तो, तो हम कम से कम ऑर्डर प्लेस करें, कम से कम क्वांटिटी का ऑर्डर प्लेस करें, जरूरी नहीं है। Where carrying cost is minimum, ये भी बात जरूरी नहीं है। सम जरूर दोनों का मिनिमम होता है, ऑर्डरिंग और कैरिंग का सम जरूर मिनिमम होता है, लेकिन ऑर्डरिंग कॉस्ट मिनिमम हो या कैरिंग कॉस्ट मिनिमम हो ये जरूरी नहीं है। The order size which will earn discount on purchase, भाई ऐसे तो हमने कोई बात नहीं करी कि कोई डिस्काउंट मिलता हमें ऐसी ऑर्डर साइज पर। ये वो ऑर्डर साइज है जहां पर हमारा इन्वेंट्री का टोटल कॉस्ट क्या आता है, सबसे कम आता है, तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर होगा ए। ठीक, आसान सा एमसीक्यू था। क्वेश्चन नंबर 22 दिसंबर 2020 का क्वेश्चन है। कहता following details are available in respect of a firm. Annual requirement दे रखा है 20,000 यूनिट्स का है, कॉस्ट पर यूनिट दस रुपए है और बोल भी रहा है कि इसके अंदर कैरिंग और ऑर्डरिंग कॉस्ट नहीं है, इसका मतलब ये परचेज प्राइस है एक यूनिट का दस रुपए का, कैरिंग कॉस्ट दस परसेंट है। हमें पता है कि जब हमें कैरिंग कॉस्ट परसेंटेज में दे रखी होती है तो हम किसके ऊपर अप्लाई करते हैं, एक यूनिट के परचेज प्राइस पर। फिर हमें cost of placing an order मतलब कॉस्ट पर ऑर्डर दे रखा है फाइव हंड्रेड रुपीज, इसने हमसे ईओक्यू मांगा है। तो पहले तो हम ईओक्यू का फॉर्मूला लिख लेते हैं। ईओक्यू का फॉर्मूला क्या होता है, square root of two into A into O divide by C. यहां पर हमें एनुअल रिक्वायरमेंट दे रखा है बीस हजार यूनिट्स है, कॉस्ट पर ऑर्डर मतलब ओ हमें पता है पांच सौ रुपए है, कैरिंग कॉस्ट जो है मतलब C, carrying cost per unit per annum चाहिए तो दस रुपए एक यूनिट का परचेज प्राइस है, इसी के ऊपर दस परसेंट अप्लाई करेंगे तो हमारा carrying cost per unit per annum one rupee आ जाएगा। तो अब आप ईओक्यू के फॉर्मूला में पुट कर लीजिए, two into twenty thousand into five hundred divide by one का स्क्वायर रूट। चलिए मुझे निकाल के बताइए कितना आ रहा है। सर ये आ रहा है four four seven two units, ठीक है ना, four four seven two units, A is the correct answer. देखिए भैया एग्जामिनेशन क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 जून 2021 में आया और इस क्वेश्चन में इसने हमसे फिर से ईओक्यू मांगा। मैंने कहा ना ईओक्यू इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ इन्वेंट्री दे रखा है one lakh units, cost per unit यहां पर बीस रुपए है, कैरिंग कॉस्ट वही दस परसेंट का जैसे पिछले क्वेश्चन में था, और cost of placing order thousand rupees है। तो हमें यहां पर ए पता है, ए कितना है वन लाख यूनिट्स।
हमें यहाँ पर ओ पता है, ओ कितना है एक हजार रुपए, और हमारा carrying cost per unit per annum कैसे निकलेगा, एक यूनिट का परचेज प्राइस बीस रुपए है, उसके ऊपर दस परसेंट अप्लाई कर देंगे तो वो दो रुपए आ जाएगा। अब आप ईओक्यू के फॉर्मूला में ये सब पुट कर दीजिए, टू इंटू ए, ए कितना है एक लाख, इंटू ओ एक हजार, डिवाइड बाय सी मतलब टू, तो बताइए जी कितना आ रहा है, ये सर आ रहा है दस हजार यूनिट्स। तो A is the correct answer. Easy question ही आ रहा है, एग्जामिनेशन क्वेश्चन है ये भी। चलिए अगले एग्जाम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला एग्जाम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, जो कि दिसंबर 2019 में आया। यहां पर ध्यान रखिए, इस बार हमको ना monthly demand for raw material दे रखा है। हमें क्या चाहिए होता है, annual requirement of the raw material. तो हमें पहले यहां पर ए कंप्यूट करने के लिए थोड़ा सा यहां पे ध्यान देना है, 150 को 12 से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। तो 150 को 12 से मल्टीप्लाई जब हम कर देते हैं तो 1800 आता है। 1800 यूनिट्स की हमारी यहाँ पर एनुअल रिक्वायरमेंट होगी। फिर हमें कॉस्ट पर ऑर्डर आठ रुपये दे रखी है और हमें carrying cost per unit per annum भी सीधे सीधे रुपीज में ही दे रखी है। तो हमारा काम यहाँ पर इसलिए आसानी है, बस ए निकालते वक्त आपको ध्यान थोड़ा सा रखना था। तो square root of two into A अठारह सौ इंटू आठ रुपए डिवाइड बाई टू, और ये आ रहा है one twenty, one twenty units. B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 जून 2022 का क्वेश्चन है, जून 2022 का क्वेश्चन है। और यहां पर भी वो कहता है DEF limited, a manufacturer of ball point pens, is interested is knowing the is interested in knowing the EOQ. It furnishes you the following information. हमें एनुअल रिक्वायरमेंट दे रखा है, कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है, कैरिंग कॉस्ट फिर से वही परसेंटेज में, सब कुछ ही है यहाँ पर। हमारे पास ए कितना है, ए हमारे पास यहाँ पर 40,000 यूनिट्स है।
वो हमारा यहाँ पर कितना है, कॉस्ट पर ऑर्डर 480 रुपीज़ है, और जो सी है वो कैरिंग कॉस्ट हम निकालेंगे सिक्सटीन रुपीज़ का फिफ्टीन परसेंट। तो सोलह रुपये का पंद्रह परसेंट जब हम कंप्यूट करते हैं तो वो टू पॉइंट फोर आ रहा है। कुछ बच्चे ना सिर्फ इतना पढ़ लेते हैं ऑर्डरिंग कॉस्ट, ध्यान रखें आगे ना लिखा भी है पर ऑर्डर, ये एक ऑर्डर का ही है। कुछ बच्चों को लगता है टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट है, वो सिर्फ इतना ऑर्डरिंग कॉस्ट पढ़ के इतना ही बस पढ़ के बोल देते हैं तो टोटल है। टोटल नहीं, आगे पर ऑर्डर भी तो वर्ड है ना, तो ये एक ऑर्डर का है। तो अब हम ईओक्यू कंप्यूट कर लेते हैं, बताइए कितना आ रहा है। फोर थाउजेंड यूनिट्स आ रहा है। C is the correct answer. ये सारे एग्जामिनेशन क्वेश्चंस हैं और आप देखिए ईओक्यू ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट में इसके ऊपर क्वेश्चन आ ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिसंबर 2021 का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में भी हमें जैसे अभी था monthly requirement of raw material दे रखा है और हमें क्या चाहिए होता है, हमें एनुअल चाहिए होता है। तो पहले हम इसमें इसको एनुअल में कन्वर्ट कर लेंगे। तो 1200 मंथली है तो 1200 को 12 से मल्टीप्लाई करने पर कितना आ रहा है, 14,400 आ रहा है। उसके बाद हमें कॉस्ट पर ऑर्डर मतलब ओ दे रखा है फोर हंड्रेड रुपीज़ और कैरिंग कॉस्ट हम कैसे कंप्यूट करेंगे, जो हमारी एक यूनिट की परचेज कॉस्ट है मतलब डेढ़ सौ रुपये, उसको तेरह परसेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 150 को जब आप थर्टीन परसेंट से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये 19.5 आ रहा है। एक बार प्लीज़ आप भी चेक कर लीजिए। EOQ is equals to two into A मतलब 14,400 इंटू ओ मतलब 400 डिवाइड बाय सी मतलब 19.5। चलिए कैलकुलेट करके बताइए कितना आ रहा है।
ये आ रहा है 768.6 आ रहा है, है ना। अगर आप डेसिमल में देखेंगे तो 768.6 आ रहा है, पर यहाँ पे हमें आंसर्स डेसिमल में थोड़ी दे रखे हैं, इसका मतलब हमें राउंड ऑफ करना पड़ेगा। और जब आप इसको राउंड ऑफ करेंगे, क्योंकि डेसिमल के बाद 5 या 5 से ज़्यादा अगर होता है तो हमें अपर साइड पे राउंड ऑफ करना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर हम इसे अपर साइड पे राउंड ऑफ करेंगे तो ये 769 यूनिट्स निकल के आएंगे। इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। ये जो मैंने बीच में एक चिड़िया का साइन बनाया है, इसको सिमिलर टू बोलते हैं। सिमिलर का साइन होता है, जब आपने कभी स्कूल में मैथ्स वगैरह में सिमिलर ट्रायंगल्स करके कभी शायद सुना हो, पढ़ा हो, तो ये सिमिलर का साइन होता है। 768.6 इज सिमिलर टू 769। आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं और आई होप कि आप हमेशा की तरह वीडियो तो लाइक कर ही देते होंगे, और प्लीज़ कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो जो है वो कैसी लग रही है। और अगर आपने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो देर किस बात की, वो भी आप सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you so very much, take care, bye.